नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. बुलेटिन की शुरुआत करने से पहले इस वक्त बड़ी और अहम खबर से रूबरू करा दे, जहाँ पर पीएम मोदी का आज वाराणसी दौरा है। और इस वक्त की बड़ी और अहम खबर, जहाँ पर पीएम मोदी आज 2100 करोड़ रुपए की योजनाओं की देंगे सौगात। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर, जहाँ पर आज पीएम मोदी का 10 दिन में दूसरी बार वाराणसी का दौरा है और इस दौरान करीब 2100 करोड़ रुपए की परियोजनाओं का सौगात देंगे। और वहीं आपको बता दें कि पूर्वांचल को अमूल डेयरी प्लांट की यह सौगात देंगे और करीब एक दशमलव सात लाख से अधिक दूध उत्पादकों को ये देंगे सौगात। करीब पांच लाख लीटर प्रतिदिन उत्पादन किए जाने का लक्ष्य भी रखा गया है। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर, जहां पर पीएम मोदी का आज वाराणसी दौरा है और इस दौरान कई परियोजनाओं का सौगात देंगे। और आपको बता दें कि करीब 2100 करोड़ की योजनाओं की सौगात देने वाले। और इसके अलावा आपको बता दें कि पूर्वांचल को अमूल डेयरी प्लांट की सौगात भी देंगे और इससे करीब कई लोगों को रोजगार भी मिलेगा और करीब एक दशमलव सात लाख से अधिक दूध उत्पादकों को ये सौगात देंगे, जिससे दूध उत्पादकों को काफी लाभ मिलेगा। और करीब पांच लाख लीटर प्रतिदिन उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है, जिससे दूध का कारोबार करने वाले लोगों को काफी लाभ मिलने वाला है। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर, जहां पर पीएम मोदी का आज वाराणसी दौरा और इस दौरान अपने दौरे के दौरान वो 2100 करोड़ की योजनाओं की सौगात देंगे। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के बाद राज्य में पार्टी की सरकार बनने पर तीन महीने के अंदर जाति आधारित जनगणना कराकर आबादी के हिसाब से सभी को हक और सम्मान दिया जाएगा। और अखिलेश ने सीबीआई, आयकर विभाग और प्रवर्तन निदेशालय को बीजेपी के प्रकोष्ठ करार दिया और यह भी दावा किया कि सपा को मिल रहे जन समर्थन से घबराए बीजेपी ने उसके मुकाबले अपने छह रथ मैदान में उतार दिए, लेकिन वो सपा के रथ को टक्कर नहीं दे पा रहे हैं। और सपा अध्यक्ष ने समाजवादी विजय रथ यात्रा के दौरान एक रैली को संबोधित करते हुए कहा कि हम और आप पर आरोप लगता है कि हम किसी का हक छीन रहे हैं, लेकिन जातीय जनगणना से सब कुछ साफ हो जाएगा। और उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार बनने पर तीन महीने के अंदर जातीय जनगणना की जाएगी और आबादी के हिसाब से सभी को हक और सम्मान दिया जाएगा। और जनता जानती है कि हमने जो भी वादे किए उन्हें पूरा किया है। और अखिलेश ने अपने चाचा शिवपाल सिंह यादव की प्रगतिशील समाजवादी पार्टी से गठबंधन का जिक्र करते हुए कहा, जैसे ही हमने उनकी पार्टी को साथ लिया तो दिल्ली से बीजेपी के आईटी प्रकोष्ठ, सीबीआई प्रकोष्ठ और ईडी प्रकोष्ठ सक्रिय हो गए। और अब जैसे जैसे चुनाव करीब आएगा और बीजेपी को हार का डर सताएगा, तब ये दिल्ली वाले उत्तर प्रदेश में और भी ज्यादा आएँगे। और अखिलेश का इशारा पिछले दिनों अपने कुछ करीबी सहयोगियों के यहाँ आयकर विभाग के छापों की तरफ था और उन्होंने बीजेपी द्वारा उत्तर प्रदेश के छह स्थानों से जन विश्वास यात्रा शुरू किए जाने पर तंज कसते हुए कहा था कि जनता ने जब से सपा की रथ यात्रा को जोरदार समर्थन देना शुरू किया है, तब से बीजेपी को घबराहट होने लगी है और उसी का नतीजा है कि सपा के एक रथ के मुकाबले बीजेपी के छह रथ निकल रहे हैं और मगर हमारा एक रथ उन सभी पर भारी है। और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री ने बीजेपी पर सरकारी धन खर्च करके रैलियां आयोजित कराने का आरोप लगाते हुए कहा कि बीजेपी की रैली जनता की ही नहीं होती बल्कि सरकारी रैली होती है और उस पर सरकारी धन खर्च किया जाता है। और यहाँ सपा की जो रैली हो रही है उसमें विशाल संख्या में आए लोग अपने संसाधनों से पहुंचते हैं। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने केंद्र सरकार पर आरोप लगाया है कि उनके बच्चों के इंस्टाग्राम अकाउंट हैक किए गए हैं और वहीं प्रियंका के इन आरोपों के बाद आईटी मंत्रालय एक्शन में भी आ गया और अब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म इंस्टाग्राम से सवाल जवाब भी किए जा सकते हैं। और वहीं सूत्रों के मुताबिक मामले पर संज्ञान लेते हुए आईटी मंत्रालय इसकी जांच के आदेश भी दे सकता है और मंत्रालय के सूत्रों के मुताबिक इस मामले को आईटी मंत्रालय ने पूरी गंभीरता से भी लिया है और पूरे मामले में इंस्टाग्राम से जानकारी मांगी जाएगी और मंत्रालय जो जानकारी मांगेगा उसमें पहली जानकारी होगी कि कब प्रियंका गांधी के बच्चों का इंस्टाग्राम हैक हुआ और कब प्रियंका गांधी के बच्चों के इंस्टाग्राम हैक होने की जानकारी इंस्टाग्राम को दी गई और किसने बच्चों के इंस्टाग्राम हैक किए, क्या कोई आपत्तिजनक या पोस्ट बच्चों के इंस्टाग्राम अकाउंट से किया गया और कितना समय इंस्टाग्राम हैंडल को वापस हासिल करने में लगा। और मंत्रालय के सूत्रों के मुताबिक प्रियंका गांधी ने उत्तर प्रदेश में चुनाव के दौरान मीडिया में हैकिंग का आरोप लगाया था, जिस पर मंत्रालय ने स्वतः संज्ञान लिया और कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने सरकार पर गंभीर आरोप लगाते हुए मंगलवार को कहा था कि उनके बच्चों के इंस्टाग्राम अकाउंट भी हैक किए जा रहे हैं। और प्रियंका ने विपक्षी नेताओं के फोन टैपिंग किए जाने के आरोपों के बारे में पूछे जाने पर मीडिया से बातचीत के दौरान कहा कि फोन टैपिंग छोड़िए, मेरे बच्चों के इंस्टाग्राम अकाउंट भी हैक कर रहे हैं और सरकार के पास और कुछ काम नहीं है क्या। इससे पहले समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव ने भी दावा किया था कि उत्तर प्रदेश सरकार उनके फोन टैप कर रही है और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद उनकी बातचीत सुनते और जब पूरी जानकारी मंत्रालय को मिल जाएगी तो जरूरी होने पर इस मामले की अलग से जांच के आदेश भी दिए जा सकते हैं। कुल मिलाकर प्रियंका गांधी के आरोप पर आईटी मंत्रालय के सक्रिय होने से राजनीति भी शुरू हो सकती है।
जबरन रिटायर किए गए पूर्व आईपीएस अमिताभ ठाकुर को कोर्ट से फिलहाल राहत नहीं मिली और दरअसल पीड़िता और उसके साथी को आत्महत्या के लिए उकसाने वाले मामले में 21 दिसंबर को बेल एप्लीकेशन पर हाईकोर्ट में सुनवाई हुई, लेकिन सरकार की ओर से जवाब दाखिल करने के लिए समय मांगा गया और कोर्ट ने सुनवाई के बाद जवाब दाखिल करने के लिए समय भी दे दिया है। और अब मामले की सुनवाई, अगली सुनवाई 17 जनवरी को होने वाली है। और जानकारी के मुताबिक पूर्व आईपीएस अमिताभ ठाकुर की ओर से कोर्ट में पक्ष रखते हुए कहा गया है कि उन्हें फर्जी फंसाया गया और जानबूझ के सुप्रीम कोर्ट के सामने अंतिम वीडियो में सात लोगों में केवल उन्हें ही मुजरिम बनाया गया और जबकि उन्होंने मात्र अपने विधिक दायित्वों का निर्वहन करते हुए जो उनके पास सूचना आई थी उसे सक्षम अधिकारियों के पास कार्रवाई के लिए भेजा था। और वहीं सरकार की तरफ से इस मामले में अमिताभ ठाकुर के खिलाफ विरोध किया गया और अमिताभ के खिलाफ गंभीर आरोप भी लगाए गए हैं। और वहीं पूर्व आईपीएस अमिताभ ठाकुर की पत्नी नूतन ठाकुर ने भी बताया कि पहली बेल ये कहते हुए खारिज कर दी गई थी कि इन्वेस्टिगेशन चल रही है और चार्जशीट दाखिल होने के बाद सेशन में दूसरी बेल डाली गई तो ये कहते हुए रिजेक्ट कर दिया गया कि कोई न्यू ग्राउंड नहीं है। और सेशन से बेल ना मिलने के बाद हाईकोर्ट में बेल एप्लीकेशन डाली थी और उसी पर फर्स्ट डे हियरिंग भी हुई, जिसमें स्टेट की ओर से और टाइम मांगा गया है। और नूतन ठाकुर का कहना है कि अगर वो अपराधी हैं तो रोज सुनवाई की जाए और दोष सिद्ध करे और अगर दोष सिद्ध नहीं कर सकते तो उनको जमानत मिलनी चाहिए। और उनका ये भी कहना है कि बिना ट्रायल और दोष सिद्ध हुए जेल में बंद रखना एक तरह से पनिशमेंट है। और वहीं ट्रांसजेंडर महिला के रूप में जिंदगी गुजारने की चाहत रखने वाले 19 साल के बेटे को उसकी मां ने दर्दनाक मौत दे दी है। तमिलनाडु की सलेम पुलिस ने आरोपी मां को फिलहाल गिरफ्तार भी कर लिया और मां के साथ पाँच अन्य आरोपी भी गिरफ्तार किए गए हैं। मृतक का नाम नवीन बताया गया, जिसने अपना नाम बदलकर अचीता रख लिया था। और चौंकाने वाली यह घटना अम्मा पलायम के कनगी स्ट्रीट की है और यहाँ पर 45 वर्षीय उमा देवी अपने पति से अलग होकर अकेले रह रही थी और उनके बेटे नवीन कुमार ने ट्रांस वुमेन बनने की कोशिश शुरू कर दी और ट्रांसजेंडर बनने के प्रयास में नवीन ने अपना नाम बदलकर अक्षिता रख लिया था और वो बेंगलोर में ट्रांसजेंडर समुदाय के सदस्यों के साथ भी रहता था और नवीन अपनी मां के पास अक्सर आता जाता रहता था और उमा देवी ने नवीन को ट्रांस वुमेन ना बनने की सलाह दी। जब वो नहीं माना तो उमा देवी और पाँच अन्य ने उस पर हमला कर दिया और पिछले हफ्ते गंभीर रूप से घायल नवीन को एक सरकारी अस्पताल में भर्ती कराया गया था, लेकिन इलाज के दौरान नवीन ने दम तोड़ दिया और पुलिस ने जांच में पाया कि नवीन की हत्या उसकी मां उमा देवी ने ही की है। और पुलिस के सूत्रों ने बताया कि उमा देवी ने पुरुष बनने रहने के लिए नवीन को हार्मोन्स लेने के लिए भी मजबूर किया था और जब नवीन ने यह नहीं माना तो उमा देवी और उसके साथियों ने नवीन पर हमला कर दिया और इस घटना के संबंध में पुलिस ने उमा देवी के अलावा कई पांच लोगों को गिरफ्तार भी किया और नवीन की मौत की पुलिसिया जांच अभी जारी है। उत्तर प्रदेश में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव से ठीक पहले केंद्र की मोदी सरकार ने महिलाओं को लेकर एक बड़ा कदम उठाया और लड़कियों की शादी की उम्र 18 से बढ़ाकर 21 साल करने का फैसला लिया गया, जिस पर अभी कानून बनना बाकी है। भले ही विपक्ष से लेकर मुस्लिम संगठन सरकार के इस कदम का विरोध कर रहे हैं, मगर उत्तर प्रदेश में बीजेपी को सीधी टक्कर दे रहे सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने बाल विवाह संशोधन विधेयक का समर्थन किया है और एक निजी चैनल से बातचीत में बाल विवाह कानून संशोधन विधेयक से जुड़े एक सवाल के जवाब में अखिलेश यादव ने कहा कि ये महिलाओं के लिए अच्छी बात है और बहुत संगठन चाहते भी थे, मगर उन्होंने सरकार पर भी सवाल उठाया कि आखिर रोजगार का अवसर कब मिलेगा, अगर ये मिलता है तो शायद ये बड़ा काम होगा। और वहीं आपको बता दें कि सपा ने अब तक खुलकर इस प्रस्ताव का विरोध नहीं किया है। हालांकि सपा सांसद शफीकुर रहमान बर्क ने इस प्रस्ताव का विरोध जरूर किया था, मगर उन्होंने स्पष्ट किया था कि ये उनका स्टैंड है, ना कि समाजवादी पार्टी का। और इससे साफ है कि समाजवादी पार्टी सरकार के इस कदम का विरोध नहीं कर रही है।